मोदी आपके राज में कटोरा दे दो हाथ में।
जो राम को लाए हैं वो देश में रोजगार कब लाएंगे, पूरा देश इंतजार में है। डबल इंजन की सरकार ये दावा करती है हम लाखों युवाओं को भर भर के नौकरियां देंगे, ना ही राज्य सरकार ये दावा पूरा कर पा रही है और ना ही केंद्र सरकार। आप ये तस्वीरें देख रहे हैं, इन तस्वीरों में ये जो भीड़ दिखाई दे रही है ये मोदी की कोई चुनावी रैली नहीं है और ना ही ये अयोध्या मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा की भव्य तैयारी या किसी पार्टी समारोह की तस्वीरें हैं। ये तस्वीरों में जो भीड़ नजर आ रही है उन युवाओं की है जो केंद्र सरकार से नौकरी मांग रहे हैं, रोजगार मांग रहे हैं, कुछ तो नियुक्ति पत्र तक मांग रहे हैं, लेकिन सरकार इनकी बातों को कैसे नजरअंदाज कर रही है ये काफी भयानक है। एक तरफ तो देश के प्रधानमंत्री कहते हैं कि हम डबल विकास करें, डबल इंजन की सरकार मतलब डबल विकास, जबकि तमाम लोग, विपक्षी पार्टियां और देश की जनता का हाल जो बेहाल है वो चीख चीख कर कह रहा है कि डबल इंजन की सरकार मतलब डबल मार, डबल भ्रष्टाचार, डबल महंगाई, डबल बेरोजगारी। लेकिन मोदी सरकार को ये तस्वीरें नहीं दिखाई देती हैं क्योंकि मोदी सरकार 24 के चुनाव को लेके तैयारियों में जुट गई है। वो मैनिफेस्टो में विकास की बात करती है, वो लगातार महंगाई, बेरोजगारी, महिला सुरक्षा, युवाओं को भर भर के नौकरियां देने की होर्डिंग बैनर पे विकास दिखाती है, लेकिन धरातल पे जब आप ये तस्वीरें देख रहे होंगे तो आप कहीं ना कहीं ये सोच के अपना माथा पटकने लगोगे, क्या इसी काम के लिए हमने सत्ता में उन सत्ताधारियों को वोट देकर भेजा था जो ये दावा करते हैं कि हम आपके बच्चे को रोजगार देंगे। तो देखिए आपके बच्चे का उज्जवल भविष्य कैसे अंधकार में धीरे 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 ले जाया जा रहा है। 10 सालों में मोदी सरकार ने विकास किया है या नहीं किया है ये तो जनता तय करेगी, लेकिन सोचिए आपके बच्चे का जो उज्जवल भविष्य की आप लोगों ने कल्पना की थी वो पक्का अंधकार में जा चुका है। इन तस्वीरों में जो आप भीड़ देख रहे हैं ये बेरोजगारों की है। बेरोजगार युवा किस तरीके से सरकार से गुहार लगा रहा है। सोचिए एक नौकरी के लिए पूरा संघर्ष, पूरा जीवन दांव पे लगा होता है, यहाँ तक कि पूरे परिवार का पा-, लालन पालन भी एक नौकरी पर निर्भर करता है। देश के प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर बनने का तो ज्ञान देते हैं, लेकिन आत्मनिर्भर बनने के लिए ना वो रोजगार पैदा करते हैं, ना अपने देश में इस तरीके का कोई विकास करते हैं। लेकिन बॉलीवुड अभिनेत्री कहती है कि मंदिर बनेगा तो रोजगार मिलेगा। हेमा मालिनी कहती है, वो हेमा मालिनी जो हेलीकॉप्टर में बैठ के गए धान की कटाई के लिए जाती हैं, वो कहती हैं कि मैं किसान परिवार से हूं। तो ऐसे ऐसे लोग जो बेतुके बयान देते हैं तो हंसी आती है कि हमने कैसे अनजान और ऐसे अभद्र टिप्पणी करने वाले लोगों को सत्ता में भेज के रखा, ना जिसे देश के विकास से कोई मतलब नहीं, ना ही युवाओं के उज्जवल भविष्य से।
राहुल गांधी लिखते हैं, डबल इंजन सरकार मतलब बेरोजगारों पर डबल मार। आज बेरोजगारी की बीमारी से यूपी का हर तीसरा युवा ग्रस्त है। जहां डेढ़ लाख से अधिक सरकारी पद खाली हैं, वहां न्यूनतम योग्यता वाले पदों के लिए ग्रेजुएट, पोस्ट ग्रेजुएट और पीएचडी होल्डर्स लाइन में लगा कर नौकरियों के लिए मांग कर रहे हैं। पहले तो भर्ती निकालना एक सपना है, भर्ती निकले तो पेपर लीक, पेपर हुआ तो रिजल्ट का पता नहीं, और लंबे इंतजार के बाद रिजल्ट आने पे भी अक्सर ज्वाइनिंग के लिए कोर्ट का चक्कर लगाना पड़ता है। सेना से लेकर रेलवे तक, शिक्षा से लेकर पुलिस तक की भर्तियों का सालों साल इंतजार कर कर लाखों छात्र ओवर एज हो चुके हैं। निराशा के इस चक्रव्यूह में फंसा हर छात्र डिप्रेशन का शिकार होता जा रहा है और इन सबसे व्यतीत होकर वह अपनी मांगे लेकर सड़कों पर निकलेंगे तो मिलेंगी उन्हें पुलिस की लाठियां। एक छात्र के लिए नौकरी सिर्फ आय का साधन नहीं होता, बल्कि अपने परिवार का जीवन बदल देने का सपना होता है। इस सपने को टूटने के साथ पूरे परिवार की आस भी टूट जाती है। कांग्रेस की नीति युवाओं के सपने के लिए न्याय करेगी, हम आपकी तपस्या व्यर्थ नहीं जाने देंगे। तो तस्वीरों में ये जो हुजूम आप देख रहे हैं, लोगों का जनसैलाब देख रहे हैं, ये नौकरियों के लिए धरना प्रदर्शन कर रहा है। इनको बदले में नौकरियां नहीं दी जाएंगी, इनको नियुक्ति पत्र नहीं दिए जाएंगे, इनको जो मोदी ने वादे किए थे उन वादों पे बातचीत भी नहीं की जाएगी, इनको पुलिस की लाठियां बरसाई जाएंगी। क्योंकि आप सरकार से रोजगार पे बात करोगे, महंगाई पे बात करोगे, बेरोजगारी पे बात करोगे, इन सबको साइड करके आप महिला सुरक्षा पे भी बात करोगे तो सरकार आपको प्रशासन का डर बिठाएगी, पुलिस के डंडा तंत्र से आपको डराया जाएगा। अगर आप विपक्षी मजबूत चेहरा भी हैं तो आपको कैसे एजेंसियों का डर बिठा के जेल की सलाखों के पीछे पहुंचाने की कोशिश करेगी। तस्वीरें आप 10 साल में तमाम टीवी अखबारों में, इनफैक्ट social media पर देख चुके हैं। वो अलग बात है कि भारत के पत्रकार सरकार की आलोचना करने से डरते हैं। मध्य प्रदेश हाईकोर्ट ने केंद्र सरकार को नोटिस जारी किया है, ईडब्ल्यूएस का कोटा का लाभ केवल सामान्य वर्ग के उम्मीदवारों को देने को लेकर नोटिस दिया। हाईकोर्ट ने सरकार को 6 सप्ताह के भीतर जवाब। ईडब्ल्यूएस कोटे का लाभ सिर्फ सामान्य वर्ग के लोगों के लिए नहीं है, ऐसा हाईकोर्ट ने नोटिस जारी किया है। सोचिए रिजर्वेशन को लेके किस तरीके से कॉलेज, यूनिवर्सिटी, यहां तक कि नौकरियों में भी घोटाला होता है और ओबीसी सीटों को नॉट फाउंड सूटेबल लिख दिया जाता है। आप देखेंगे कि कैसे अभी यूजीसी के तहत आया था कि जो सीट खाली है, एसटी, एससी, ओबीसी की जो सीट खाली है उन्हें सामान्य वर्ग के लोगों के द्वारा भरा जाएगा। हालांकि बाद में उसने स्पष्टीकरण दिया था। संदीप लिखते हैं कि राम आ गए पर रोजगार नहीं आया, देश के हालात कैसे होते जा रहे हैं। इसके साथ साथ अमित शाह कहते हैं विपक्षी दलों में देश के युवाओं को आगे नहीं बढ़ने दिया है, विपक्ष में कहाँ जन में इसका महत्व, काबिलियत का महत्व ही नहीं है। जरा इनसे पूछें कि बीसीसीआई के चेयरपर्सन कौन है, इनके बेटे हैं जैसा। ये उनकी नियुक्ति को आगे बढ़ाने के लिए कोर्ट के दरवाजे तक चले जाते हैं। इनके परिवारवाद पर कोई क्या बोले, ये दूसरों पर उंगलियां उठाते हैं ताकि ये अपनी करतूतों को पूरे तरीके से छुपाने में सफल हो जाएं। इसके साथ साथ पूरे देश में ईवीएम का मुद्दा बहुत ही ज्यादा तेजी से गरमाया हुआ है। इसके साथ साथ जातीय जनगणना, राहुल गांधी लगातार भारत जोड़ो न्याय यात्रा में जातीय जनगणना की बात कर रहे हैं और किस तरीके से S T, S C, O B C की जितनी संख्या है उसकी उतनी हिस्सेदारी होनी चाहिए, इसकी भी बात लगातार उठा रहे हैं। इसके साथ साथ बिहार सरकार ने जातीय जनगणना का ऐलान तो कर दिया, इसके साथ साथ झारखंड सरकार ने भी जातीय जनगणना की बात कही है। चलो एक और राज्य सरकार जातीय जनगणना कराएगी, आज नहीं तो कल देश भर में जातीय जनगणना होगी, सबको हक मिलेगा, अधिकार मिलेंगे। झारखंड में जातीय जनगणना को लेके चंपई सोरेन की मंजूरी, ट्वीट कर कर बोले जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी। कंचना यादव लिखती है, तेजस्वी जी की वजह से बिहार में जातिगत जनगणना संभव हो पाया, अब झारखंड में भी जाति जनगणना को मंजूरी दे दी गई है। जिसकी जितनी संख्या भारी आज झारखंड में इसके लिए उनकी हिस्सेदारी पर भी बात की जाएगी। झारखंड में जातीय जनगणना को सीएम चंपई सोरेन की मंजूरी मिल गई है, ट्वीट कर कर उन्होंने ये जानकारी पूरे देश को दी है। सोचिए, अखिलेश यादव ट्वीट कर रहे हैं कि साठ हजार पुलिस भर्ती के लिए लाखों बेरोजगार, ये तस्वीरें भाजपा ही देखें और हिम्मत हो तो रोजगार के आंकड़े दे। लोकसभा चुनाव में बेरोजगारी युवा भाजपा के झूठ पर बुलडोजर चला के किस तरीके से समाधान निकालेंगे। ये तस्वीरें चीख चीख कर मोदी सरकार की पोल खोल रही हैं कि मोदी जी क्या यही विकास है आपका, क्या यही है आपके विकसित भारत की कल्पना कि आपने तमाम युवाओं के हाथ में कटोरा थमा दिया है, तमाम लोगों को बेरोजगार बना दिया है और कोई अपने हक अधिकारों के लिए अगर आवाज उठाता है तो आप किस तरीके से तानाशाही पर उतर आते हैं, कैसे क्रूरता पर उतर जाते हैं। किसान अपने अधिकारों के लिए दिल्ली आना चाहता है, उनको दिल्ली नहीं आने दिया जाता है। दूध आना चाहिए, अनाज आना चाहिए, सब्जियां आनी चाहिए, बस किसान दिल्ली में नहीं आना चाहिए, युवा दिल्ली नहीं आना चाहिए, महिलाएं दिल्ली नहीं आनी चाहिए, क्योंकि सरकार लगातार जो अपनी नीतियां थी वो पूरी तरह खोखली साबित कर चुकी है दस सालों में। मतलब भ्रष्टाचार सरकार जो ये दावा करती है कि अब की बार मोदी सरकार, वो भी चार सौ के पार। ये तस्वीरें युवाओं के ये हुजूम चिल्ला चिल्ला कर कह रहा है कि अब की बार मोदी सरकार, वो भी सत्ता से बाहर, क्योंकि महंगाई, बेरोजगारी, भ्रष्टाचार, तानाशाही, यहां तक कि लोग परेशान हो चुके हैं मोदी सरकार की नीतियों से। मोदी सरकार लेकिन ईवीएम के जरिए तमाम तरीके के वादे तो करे कि हम सत्ता में आएंगे, लेकिन युवाओं को रोजगार कब मिलेगा? आप बात नहीं कर रहे, आप लोगों की बात नहीं सुन रहे। जब वो अपने लिए नियुक्ति पत्र की मांग करते हैं धरना प्रदर्शन करते हैं तो आप उनके साथ किस तरीके की बदसलूकी करते हैं। उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती को लेके लखनऊ में किस तरीके से लोग लंबे अरसे से धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, छह छह महीने की बच्चियों को लेके महिलाएं सड़कों पर बैठी हैं इस आस में कि उनको नौकरियां दी जाएगी, उनका परिवार का गुजारा अच्छे से हो पाएगा। लेकिन देश के प्रधानमंत्री इतनी क्रूरता पर उतर आए हैं कि वहां पर जहां जहां bjp शासित राज्य है वहां पर डबल इंजन की सरकार होने के साथ साथ डबल भ्रष्टाचार, डबल लाठी चार्ज हो रहा है, डबल तरीके का युवाओं का शोषण किया जा रहा है। सोचिए युवा कितना निराश है, हताश हो चुका है, परेशान हो चुका है, लेकिन देश के प्रधानमंत्री को ये तस्वीरें नहीं दिखाई देते हैं। वो राम को लाने वाले दावा करते हैं कि हम राम को लेके आए हैं। अरे राम को लाने वाले अपने दावे को सही ठहराते हैं तो आप रोजगार कब ला रहे हैं, आप बेरोजगारी को कब मिटा रहे हैं? आपके देश का युवा एक ऐसे ही देश में जाने के लिए मजबूर हो गया है जहां पे युद्ध छिड़ा हुआ है, क्योंकि देश के युवाओं का कहना है कि हम भूखे नहीं मरना चाहते, भूखे रहने से तो अच्छा है कि हम एक युद्ध में मर जाएं, कम से कम कुछ समय के लिए हम अपने परिवार को तो पाल पाएंगे। तो ये देश के हालात हो चुके हैं। अभी भी अगर देश के उन तमाम लोगों को जिनके हाथ में धर्म का डंडा और झंडा है, जिनको रोजगार मुद्दा नहीं लगता है, जरा वो देखें कि आप धर्म की अफीम चाट कर ये जो नशा कर कर बैठे हैं, जब ये नशा उतरेगा तो आपके हाथ में सिर्फ कटोरा थमाया जाएगा और क-, उस कटोरे में एक सिक्का तक नहीं होगा, क्योंकि आपके संवैधानिक अधिकारों को पूरे तरीके से खत्म कर दिया जा रहा है। इस सरकार के खिलाफ कोई बोलना नहीं चाहता, विपक्षी नेता बचे कुचे जो बोलते हैं उनको डराया जा रहा है, किसानों को रोका जा रहा है, महिलाओं के साथ बर्बरता की जा रही है, और जो लोग सरकार से नौकरी की गुहार लगा रहे हैं वो ये हुजूम देख लें कि किस तरीके से देश का युवा परेशान है और सरकार से सवाल कर रहा है। ये तानाशाह सरकार इतनी क्रूरता पर उतर आई है कि एम फिल पी एच डी करने वाले बच्चे लंबी लंबी कतारों में लगे हैं सिर्फ इस आस में कि हमें बीस हजार रुपए की, पंद्रह हजार रुपए की नौकरी मिलेगी तो शायद हम अपने परिवार का लालन पालन कर पाए। पूरी वीडियो पर आपकी क्या प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि तानाशाह सरकार जो दावा करती है कि अब की बार मोदी सरकार 400 के पार, क्या इन तस्वीरों की वजह से वो सत्ता में फिर आ पाएगी या ये तस्वीरें ये साबित कर देंगी 24 में कि अब की बार मोदी सरकार सत्ता से बाहर। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।